कोलकाता नाइट राइडर्स के रिंकू सिंह ने रविवार को ज़बरदस्त पारी खेली और इस पारी से सबको अपना दीवाना बना दिया। रविवार को ये मैच जीटी और केकेआर के बीच था। जीटी के खिलाफ मैच में आखिरी ओवर में केकेआर को 29 रन की ज़रूरत थी। यश दयाल गेंदबाजी कर रहे थे। पहली गेंद पर उमेश यादव ने एक रन लिया और रिंकू सिंह को स्ट्राइक दिया। इसके बाद अगली पाँच गेंदों पर कोलकाता को 28 रन की ज़रूरत थी, लेकिन जो वो हुआ कई वर्षों तक याद रखा जाएगा। रिंकू सिंह ने अब तक 16 सीज़न का सबसे बेस्ट मैच फिनिश किया। उन्होंने अगली पाँच गेंदों पर पाँच छक्के जड़ कोलकाता को हारी हुई बाजी जिता दी। रिंकू 21 गेंदों में एक मैच और छह छक्के की मदद से 48 रन बनाकर नाबाद रहे और उन्हें player of the match award भी दिया गया। मैच के बाद रिंकू सिंह भावुक हो गए। रिंकू सिंह के इस कारनामे के बाद देश ही नहीं, विदेश से भी खेल प्रेमी और बड़े बड़े खिलाड़ी सोशल मीडिया पर उनको बधाई दे रहे हैं। रिंकू सिंह की इस पारी ने उनको आईपीएल के बड़े स्टार में शामिल कर दिया। रिंकू सिंह को आज दुनिया सलाम कर रही है, लेकिन अलीगढ़ के इस लड़के की यहाँ तक पहुँचने की कहानी बहुत संघर्षों से भरी है। जिस गरीबी से निकलकर उन्होंने नाम बनाया है, वो काबिल तारीफ़ है। चलिए जानते हैं इस खिलाड़ी के संघर्ष के दिनों की कहानी। रिंकू सिंह अलीगढ़ के रहने वाले हैं। रिंकू गरीब परिवार से आते हैं। उनके पिता गैस सिलेंडर वेंडर थे। रिंकू के चार बड़े भाई हैं, जिनमें एक भाई ऑटो चलाता है तो दूसरे भी मेहनत मजदूरी करके अपना गुजारा करते थे। रिंकू सिंह के मन में जब क्रिकेटर बनने का ख्याल आया तो पिता ने परिवार की हालत का हलावा देते हुए खूब सुनाई। रिंकू ने बताया कि पिता बिल्कुल नहीं चाहते थे कि मैं खेल में समय बर्बाद करूँ। क्रिकेट खेलने के लिए बहुत पिटाई भी हो जाती थी। पिता डंडा लेकर इंतज़ार करते थे कि कब घर आता है, लेकिन भाइयों ने साथ दिया और हर मौके पर क्रिकेट खेलता था। बॉल खरीदने तक के पैसे नहीं होते थे, लेकिन इस दौरान कुछ लोगों ने मदद भी की। एक टूर्नामेंट ऐसा भी आया जब रिंकू सिंह को शानदार प्रदर्शन करने के लिए इनाम के तौर पर बाइक मिली। रिंकू ने अपने पिता को वह बाइक गिफ्ट कर दी थी। पिता को भी लगा कि अलीगढ़ के कारोबारियों के घर और कोठियों में गैस सिलेंडर पहुँचाने के सालों के काम में वो जिस बाइक को नहीं खरीद सके, वो बेटे के क्रिकेट ने ला दिया। लिहाजा मार पिटाई के बंद हो गई, लेकिन परिवार के सामने आर्थिक चुनौतियाँ बनी हुई थी। ऐसे ही किसी दिन काम की तलाश में रिंकू सिंह को काम मिला। उन्होंने बताया कि मुझे पोचा लगाने की जॉब मिली। एक कोचिंग सेंटर में मुझे पोचा लगाना था। नौकरी भाई ने ही दिलाई थी, लेकिन मैं नहीं कर पाया। मैं घर लौटा तो अपनी माँ से बोला कि मैं वहाँ दोबारा नहीं जाऊँगा।
लेकिन यहाँ से ही क्रिकेट का रास्ता नहीं खुला। रिंकू सिंह को मालूम नहीं था कि अंडर 16 ट्रायल में क्या करना चाहिए। दो बार में वह पहली ही राउंड में छट गए। ऐसे में अलीगढ़ के मोहम्मद जीशान ने उनकी मदद करने सामने आए। इसके बाद रिंकू सिंह के शुरुआती दिनों में अलीगढ़ में ही महसूद अमीन को कोचिंग मिलने लगी। रिंकू के शुरुआती करियर में अमीन ने उनकी आर्थिक सहयोग किया। इसके साथ ही मोहम्मा खेड़ा एकेडमी के अर्जुन सिंह फकीरा ने भी आर्थिक सहयोग के साथ खेल उपकरण खरीदने से लेकर स्थानीय क्लब चुनने और एकेडमी की सुविधाएँ दिलाने तक पूरी मदद की।